हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे yamaha की 150 सीसी की एक और न्यू बाइक की, जिसका नाम है Yamaha m slaz 150, जो कि इंटरनेशनल मार्केट में पहले से ही अवेलेबल है। पर इंडिया में ये बाइक कब तक आएगी, क्या-क्या फीचर्स इसमें मिलेंगे, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर आप भी 150 सीसी सेगमेंट में कोई न्यू बाइक लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप पूरी देख लेना, ताकि आप इस बाइक के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना कर पाएं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, Yamaha m slaz 150 एक नेकेड स्पोर्ट्स बाइक है जो कि थाईलैंड, इंडोनेशिया और काफ़ी सारे यूरोपियन कंट्रीज में अवेलेबल है। इसके डिज़ाइन की बात करें तो काफ़ी मस्कुलर, स्पोर्टी और फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन है इस बाइक का। इसमें शार्प डिज़ाइन की एलईडी हेडलाइट मिलती है, एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं, लेकिन जो इंडिकेटर्स है इसके वो एलईडी नहीं मिलते हैं। इसमें आपको नॉर्मल इंडिकेटर्स मिलेंगे। और इसकी जो टेल लाइट है ये भी फुली एलईडी टेल लाइट मिलती है। दोस्तों, अगर इंडिया में ये बाइक लॉन्च होती है तो yamaha इसे एफजीएस और MT-15 के बीच में रख सकती है, क्योंकि एफजीएस का प्राइस तो ठीक है लेकिन उस बाइक में पावर थोड़ी कम मिलती है 150 सीसी की बाइक के हिसाब से। वहीं बात करें MT-15 की तो उस बाइक में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है और अभी न्यू MT-15 भी लॉन्च हो गई है, लेकिन MT-15 थोड़ी ओवर प्राइस्ड बाइक लगती है और इन दोनों ही बाइक्स के बीच के डिफरेंस को Yamaha m slaz 150 को लॉन्च करके पूरा कर सकती है, या फिर FZS को yamaha अपनी न्यू बाइक m slaz 150 से रिप्लेस भी कर सकती है, क्योंकि इसका प्राइस भी FZS के आसपास होगा, लेकिन m slaz 150 में आपको और भी ज़्यादा अच्छी पावर मिलेगी। दोस्तों, अगर इंजन की बात करें तो Yamaha m slaz में 149 सीसी का single cylinder 4 stroke liquid cooled SOHC FI BS6 engine मिलेगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 16 bhp की और टॉर्क जनरेट करता है 14.3 Nm का, और इसमें 6 स्पीड गियरबॉक्स मिलेगा। वहीं बात करें इसके ब्रेकिंग की तो इस बाइक में डुअल डिस्क ब्रेक मिलते हैं। फ्रंट में 267 mm का डिस्क ब्रेक, रियर में 220 mm का डिस्क ब्रेक इसमें मिलेगा। और अगर इसके टायर सेक्शन की बात करें तो दोस्तों फ्रंट में 110 बाई 70 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर, रियर में 130 बाई 70 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर इसमें मिलेगा। तो दोस्तों ओवरऑल अगर बात करें तो लुक्स और फीचर्स के मामले में 150 सीसी की बाइक्स के हिसाब से इसमें कोई कमी नहीं मिलने वाली है। और अब बात कर लेते हैं इसके लॉन्च डेट की, तो yamaha की तरफ से अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया इस बाइक के लॉन्च को लेकर। वहीं अगर प्राइस की बात करें तो इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस 1,40,000 रुपए से स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थी सारी अपडेट्स इस बाइक के बारे में। आपको कैसी लगी बाइक वीडियो में comment करके ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और bell icon भी साथ में दबा देना, ताकि आपको बाइक्स के और कार के new updates मिलते रहें। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.